Hello friends, my name is Anubha and I welcome you to my patch of heaven. Friends, आज मैं आपको अपने बालकनी में रखे हुए प्लांट से इंट्रोड्यूस करवाऊंगी। मेरी बालकनी में जो ये फ्रंट बालकनी है, इसमें सुबह की ही धूप आती है सिर्फ दस बजे तक की और मई जून में ग्यारह बजे तक आ जाती है। तो मैंने ऐसे प्लांट्स रखे हैं जो कम धूप में अच्छा परफॉर्म करते हैं। तो ये सबसे पहला प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया। ये लेडी पाम रखा हुआ है यहाँ पे। इसके बगल में ये पिटोस्पोरम है, इसके में वेरिएशन होता है लीव्स में, बहुत ही सुंदर प्लांट है ये। और इसके बगल में ये बुद्धिस्ट पाइन बोलते हैं इसे, और ये मनी प्लांट्स रखे हुए हैं। और इस कॉर्नर में देखिए फ्रेंड्स, ये है एलिफेंट बुश, ये मैंने ऐसे पॉट में लगा के रखा हुआ है। और यहाँ पे पॉइंटसेटा रखे हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के हैं, वाइट, पिंक, रेड। और ये इंग्लिश आईवी का प्लांट है, इसको भी बहुत ज़्यादा धूप नहीं चाहिए, सकुलेंट फैमिली का है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है neon pothos, neon money plant. इसकी लीफ देखिए कितने सुंदर कलर की होती है। मेरे पास मैंने एक आ, ऐसे लगाया हुआ है मॉस्टिक में और एक पॉट में भी लगाया हुआ है। इसकी न्यू लीव्स देखिए, अभी गर्मियाँ आई हैं तो इसमें न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो गई। और फ्रेंड्स, ये है best air purifying plant, rubber plant. ये फॉर्मेल्डिहाइड जो एयर में होती है उसे भी एब्जॉर्ब कर लेता है। तो ये तो आपको अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए, इसे हम इंडोर बहुत अच्छे से रख सकते हैं। इसकी जो स्टेम होता है थोड़ा वीक होता है, इसलिए मैंने इसको ये सपोर्ट दिया हुआ है। और ये देखिए, ये एग्लोनिमा रखे हुए हैं, मेरा फेवरेट फॉलिएज प्लांट एग्लोनिमा। बहुत सुंदर फॉलिएज होते हैं इसके, इतने डिफरेंट डिफरेंट कलर में। और ये देखिए, ये भी रबर प्लांट है, ये वेरीगेटेड रबर प्लांट है, इसकी में ये दो वेरीगेशन होते हैं लीफ में। और ये एग्लोनिमाज हैं, मैंने एग्लोनिमा बहुत सारे कलेक्ट किए हैं, कोई सेपरेट वीडियो बना के मैं आपको सारे एग्लोनिमाज अपने दिखाऊंगी। ये पीछे रखा हुआ है फाइकस माइक्रोकार्पा। और ये देखिए, ये फिलोडेंड्रॉन बर्किन है, इसकी लीफ में वेरीगेशन होता है। देखिए न्यू लीफ आ रही है, वाइट कलर की है। सर्दियों में ये थोड़ा डॉर्मेंसी में चले जाते हैं, अभी अपनी डॉर्मेंसी से बाहर आ रहा है और न्यू न्यू ग्रोथ दे रहा है हमें। और ये देखिए, ये एग्लोनिमा स्नो वाइट है, इसकी लीफ वाइट कलर की होती है, इस प्यारी सी इतनी, इसलिए इसे स्नो वाइट बोलते हैं। ये एग्लोनिमा ओसाका है, इसकी लीफ में ये सिल्वरिश इसमें वेरीगेशन होता है, बहुत सुंदर लगता है ये प्लांट। और ये है एको क्रोटॉन का एक और टाइप का प्लांट है, इसमें छोटी छोटी लीफ होती हैं। इसकी लीफ देखिए कितने प्यारे कलर्स हैं इसमें, रेड, ऑरेंज, येलो, ग्रीन, बहुत सारे कलर्स एक ही लीफ में हैं। इसकी लीफ थोड़ी पतली होती हैं और इस वाले क्रोटॉन की लीफ थोड़ी सी ब्रॉड होती हैं। ये क्रोटॉन प्रेटर है, इसकी लीफ में भी बहुत अच्छे वेरीगेशन होते हैं, जैसे उसमें देखे थे आपने वैसे इसकी लीफ में भी वेरीगेशन दिखेंगे। ग्रीन, येलो, ऑरेंज, रेड, बहुत सुंदर लगती हैं इसकी लीफ। ये देखिए, ये इसकी जो पुरानी लीफ होती हैं वो ऐसी रेड हो जाती हैं, जो न्यू लीफ होती हैं वो ग्रीनिश होती हैं। तो ये क्रोटॉन्स बहुत सुंदर इंडोर प्लांट हैं, आप इनको इंडोर बहुत अच्छे से रख सकते हैं। जहाँ पे आपकी ब्राइट लाइट आती हो, जिस विंडो के पास, वहाँ पे आप इसे रख सकते हैं। ये देखिए, एक और एग्लोनिमाज हैं थोड़े।
और ये देखिए मेरा बहुत ही प्यारा सा छोटा सा प्लांट, इसे बोलते हैं स्ट्रिंग ऑफ हार्ट। ये वेरीगेटेड स्ट्रिंग ऑफ हार्ट है, ये सकुलेंट फैमिली का है और मुझे तो ये इतना छोटा सा है लेकिन इतना प्यारा लगता है, बहुत प्रेशियस है ये मेरे लिए। देखिए इसकी न्यू ग्रोथ आई है, इसे छोटी सी लीफ है इसकी, न्यू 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 ग्रोथ जब ये करते हैं ये प्लांट्स तो बहुत अच्छा लगता है। और देखिए ये non variegated string of heart है, ये ग्रीन होती है। और ये वाली जो देखी थी आपने, इसे पिंकिश थोड़ा सा टिंट होता है, पिंक और वाइट, और ये ग्रीन होती है पूरी। तो स्ट्रिंग ऑफ हार्ट बहुत सुंदर प्लांट होता है, आपको अगर मिल जाए, बहुत ही रेयर होता है तो आप ज़रूर लीजिएगा। ये सिंगोनियम स्टार लाइट है। ये देखिए हैंगिंग बास्केट में ये मैंने बेबी टीयर प्लांट लगाया हुआ है, पूरी फुल है बास्केट ये। और मैंने और भी हैंगिंग बास्केट के आप वीडियो बनाए हैं, आप मेरे चैनल में जाके चेक करिएगा। और ये देखिए ये है सेलिशिया रिपेंस या टर्टल वाइन। देखिए कितना फिल है ये बास्केट, कितनी अच्छी लग रही है, बहुत सुंदर लगती है हैंग हुई। तो सेलिशिया रिपेन या टर्टल वाइन आप अपने हैंगिंग बास्केट में आप ज़रूर आप लगा सकते हैं, बहुत ही प्यारी लगती है ऐसे हैंग हुई। और ये देखिए ये सीडम है और इसको भी मैंने हैंगिंग बास्केट में ऐसे लगाया हुआ है। अभी ये पूरा फिल हो जाएगा तो और अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स ये सिनेनेरिया के प्लांट्स हैं, देखिए ये अलग अलग कलर्स हैं मेरे पास सिनेनेरिया के। एक बार सिनेनेरिया जब आपका फूल खिल जाए आपके पॉट में तो आपको उसको किसी ऐसी जगह पे रखना होता है जहाँ पे धूप एक दो घंटे की मॉर्निंग की आती हो, लेकिन आफ्टरनून की बिल्कुल ना लगे। तो आपको ये जो फूल हैं आपके बहुत लंबे समय तक चलेंगे। और देखिए कितने सुंदर लगते हैं ऐसे लगे हुए, कोई बुके के जैसे लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए मेरा अरिका पाम रखा हुआ है और यहाँ पे कुछ मैं आपको और ऐसे प्लांट्स बताती हूँ जिनको सिर्फ मॉर्निंग की सनलाइट चाहिए। ये अजीलिया है, इसमें भी देखिए फूल कितने अच्छे खिले हुए हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर के अजीलियाज़ हैं। और मैंने इन्हें अभी रिपोर्ट नहीं किया है, क्यों? क्योंकि अभी इनमें फ्लावरिंग हो रही है और जो इस जो इस पॉट में लगे हुए हैं, जिस पॉली बैग में लगे हुए हैं, उसकी मिट्टी बहुत हार्ड है। मुझे उसकी पूरी मिट्टी हटा के इसे अच्छे से पॉटिंग मिक्सचर में डाल के रखना होगा। एक बार जब इनकी फ्लावरिंग ख़त्म हो जाए तो मैं इसे रिपोर्ट कर दूँगी, क्योंकि अगर मैं अभी रिपोर्ट रिपोर्ट करूँगी तो इनके फूल हो सकता है मुझे इतनी अच्छी फ्लावरिंग ना अभी मिल पाए। इस, इनका सीज़न जा रहा है, ठंड में ही ये फ्लावरिंग करते हैं, तो जब इनको फ्लावरिंग होके चले जाएंगे तब मैं इनको रिपोर्ट करूँगी। तो देखिए कितने सुंदर सुंदर अजीलियाज़ हैं, बहुत डिफरेंट कलर के मेरे पास अजीलिया है, पांच अलग अलग कलर्स हैं इसमें। और एक बहुत सुंदर प्लांट मैं आपको फ्रेंड्स दिखाती हूँ, फ्यूजिया है, कितनी कलियाँ आई हुई हैं। मैं आपको अभी इसमें साइड में आप इसका पिक्चर देख रहे हैं, इसके फूल ऐसे लगते हैं। देखिए एक एक ब्रांच में पांच पांच कलियाँ आई हुई हैं, टोटल पूरे प्लांट में पंद्रह से बीस कलियाँ हैं। इसके जब फूल खिल जाएंगे तो बहुत सुंदर लगेंगे। आज तक मैंने जितने फूल देखे हैं ये फूल मुझे सबसे सुंदर लगता है फ्यूशिया का। देखिए ये है फ्रेंड्स, ये कमीलिया का पौधा है, इसको भी आपको अभी पूरे दिन की धूप से बचाना होगा क्योंकि ये ठंडों का, ठंड का प्लांट है, जरबेरा है। इसको भी आपको सिर्फ मॉर्निंग की सन देनी है, तो आपको इसको शिफ्ट करना होगा, फुल सन में नहीं रखना है इन लोगों, इन प्लांट्स को। जरबेरा, अजीलिया और कमीलिया, जो भी ये पौधे हैं सर्दियों के, हमें इन्हें ऐसी जगह पर रखना है सेमी शेड एरिया में या ऐसी जगह पे जहाँ सुबह की एक दो घंटे की धूप आती हो। देखिए कमीलिया में कितनी कलियाँ आई हुई हैं। और ये मैंने सारे अपने सिलिनेरिया भी इसीलिए ऐसे रखे हुए हैं कि यहाँ पे इतनी धूप आफ्टरनून की नहीं आती, तो ये प्लांट्स अच्छे चलेंगे क्योंकि अब हमारे यहाँ धूप बहुत तेज़ होने लग जाएगी मार्च से। तो फ्रेंड्स, ये मेरा, मैंने आपको अपना बालकनी टूर करवाया और देखिए ऐसे हैंगिंग बास्केट में कितने सुंदर लगते हैं प्लांट्स। तो आपको ये कैसा लगा वीडियो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर कीजिए जो दूसरे प्लांट्स लवर हैं, जिनको अच्छा लगता है ऐसे फूल देखना, आ, उनके साथ में ये आप वीडियो शेयर ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए friends. Thank you very much for watching my video friends. Have a nice day. Bye bye.